Dosto Aaj ke is video में हम बात करेंगे आईटीबीपी के द्वारा जो निकाली गई नई भर्ती है, जिसके बारे में नोटिफिकेशन अभी आई हुई है, जो कि शॉर्ट नोटिफिकेशन है, जो कि कांस्टेबल Tradesman के लिए होने वाले हैं, जिसमें तीन अलग-अलग प्रकार के पद रखे गए हैं। बार्बर के हैं, सफाई कर्मचारी के हैं और गार्डनर के पद इसमें रहने वाले हैं। सबके लिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन की डिटेल आ चुकी है, नंबर ऑफ वैकेंसी बता दी गई है और ऑनलाइन अप्लाई कब से कब तक होंगे उसके बारे में भी जानकारी दिए गए हैं। ये जो वैकेंसी होगी इसमें मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया से आप आवेदन दे सकते हैं। इसमें मैंने बताया कि आपको तीन पद है, जैसे कांस्टेबल जो बार्बर का पद है इसमें पांच सीटें रखे गए हैं। आप कैटेगरी वाइज भी वैकेंसी को देख सकते हैं कि किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी है मेल और फीमेल के लिए। इसके अलावा सफाई कर्मचारी की है जो कि एक सौ एक पदों पर वैकेंसी होगी, मेल फीमेल के लिए आप वैकेंसी देख सकते हैं। और गार्डनर की पद है जिसमें सैंतीस पद इसमें रखे गए हैं। बाकी ये जो पद होगी ये ग्रुप सी स्तर की पद है, इसमें आपकी सैलरी जो होगी लेवल थ्री के तहत इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक आपकी सैलरी होने वाले हैं। अब बात करें इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी की, तो एप्लीकेशन फ़ी सौ रुपये लगेंगे, जो कि जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वालों का है, ये मेल कैंडिडेट का है। फीमेल अगर इस कैटेगरी के भी है तो कोई पैसा नहीं लगेगा। एससी, एसटी और कोई आ, ये दिव्यांग होंगे तो इनको भी कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी इसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशन रखे गए हैं कि अगर बार्बर और सफाई कर्मचारी के लिए कोई आवेदन करता है तो उनका उम्र अठारह से पच्चीस साल होनी चाहिए। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैट्रिक कम से कम आपको पास होना होगा। इसके अलावा जो आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होगा ये बार्बर और सफाई कर्मचारी का, उसमें भी आपको पास होना जरूरी है। उसके अलावा दूसरा जो पद है गार्डनर का है, जिसमें अठारह से तेईस साल आपकी उम्र होनी चाहिए, इसमें आपकी दसवीं पास होनी चाहिए। दो सालों का जो है एक्सपीरियंस भी मांगे गए हैं। किसी के पास ये वाला क्वालिफिकेशन नहीं है तो यहाँ पर बोले गए हैं कि अगर कोई दसवीं पास है, अगर उन्होंने एक साल वाला अगर आईटीआई किया होगा वो भी अप्लाई कर सकता है, या दसवीं जो पास है दो साल वाला डिप्लोमा कोर्स किया है वो भी लोग इसके लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। एप्लीकेशन जो है ये इनके Website है, इस Website से आपको ऑनलाइन माध्यम से ही करने होंगे। बाकी इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है स्टार्ट होने वाले हैं वो अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार चौबीस से ये चालू हो जाएंगे और इसका जो लास्ट डेट रखे गए हैं और छब्बीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक जो है आप इसके लिए फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं। इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा, तो सिलेक्शन प्रोसीजर में सबसे पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा पीईटी, उसके बाद आपका जो है पीएसटी होगा, फिर रिटन एग्जाम होगा, फिर आपका ट्रेड टेस्ट होगा, उसके बाद ओरिजिनल जितने भी डॉक्यूमेंट है उसका वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, फिर आपका ज्वाइनिंग प्रक्रिया इसमें पूरा होने वाला है। बाकी वैकेंसी से जुड़ी पूरी डिटेल जानकारी के लिए आप online update S T M dot in के Website पर भी आएंगे तो यहाँ पर लेटेस्ट जॉब में ITBP सफाई कर्मचारी वैकेंसी मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक कर कर पूरी जानकारी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं, जिसमें पूरी जानकारी आपको बताई गई है, जिसको आप अच्छे से समझ सकते हैं और यहीं पर नोटिफिकेशन भी मिल जाएंगे और यहीं से आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। अभी तक अगर आपने हमारे Whatsapp Channel टेलीग्राम से नहीं जुड़ा है तो जुड़ जाइए, वहां पर भी मैं सारा अपडेट आपको देता रहता हूं। बाकी इस video में इतना ही। Video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।